नमस्कार आप देख रहे हैं गर्णतंत्र म्यूज और डिप्टी सुप्रिटेंडेंट ने लिया संज्यार डीसी को पत्र लिखकर मांगेंगे प्रतिमा के स्थान परिवर्तन करने की अनुमती हजारी बाग की जनभावना का कदर वसम्मान है जरूरी रंजन चौधरी हजारी बाग मेडिकल कॉलेज अस्पताल परिसर में करीब तीन वर्ष पूर्व 9 दिसंबर 2018 को हजारी बाग की पावन धर्ती पर जन लेने वाले विभूती प्रसिद वैज्ञानिक और भारत के पहले टेस्ट क्यू बेबी के जनक माने जाने वाले डोंसर उभाष मुखो पाध्याय की एक आदमकद प्रतिमा स्थापित की गई थी। इस प्रतिमा का अधिश्ठापन हजारी बाग की जन भावनाओं को ध्यान में रखते हुए हजारी बाग जिला प्रशासन की पहल पर किया गया था। उनकी प्रतिमा अधिश्ठापन का उद्द शे समाज को ऐसे विभूती जिन्होंने सीमित संसाधन में रिसर्च के क्षेत्र में उस वक्त उत्ख्रिष्ट कारे करने का गौरफ प्राप्त किया जब साइन्स अत्यधिक विक्सित नहीं हुई थी लेकिन विगत कुछ दिनों पूर्व हजारी बाग मेडिकल कॉलेज अस्पतार प्रबंधन की घोर लापरवाही के कारण उनकी प्रतिमा के सामने एक शेड का ऐसा निर्मार किया गया जिसमें उनका चेहरा नजर नहीं आने लगा और यहां आने वाले लोगों को उनकी प्रतिमा नहीं दिखने लगी इस मामले का ओ लेकर विगत मंगलवार हजारी बाग सदर विधायक मनीश जाइसवार के मीडिया प्रतिनीधी रंजन चौधरी ने पुर्जोर तरीके से उठाया और हॉस्पिटल के मेडिकल सुप्रेटेंडेंट दो विनोध कुमार से मिलकर हजारी बाग की जनभावना का मांद की कि मुर्टी को शिप्ट करना ही सबसे चल पाए रहे हैं कि मुर्टी को वहां से शिप्ट करने और एक ऐसे जगह पर लगाएं जहां से सभी लोग देख सकते शेड को तो हटा नहीं सकते बिकॉज ये डिस्टिबुशन काउंटर है रेस्टेशन काउंटर है तो बारिश और कि मुर्टी को देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें और सीधा नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को उन करें